नमस्कार दर्शकों, मैं आर एस अग्निहोत्री आप सबका स्वागत करता हूं। दर्शकों, आज हम बात करेंगे कन्या राशि वालों के बारे में। कन्या राशि वालों के लिए अगस्त का महीना कैसा रहने वाला है, अगस्त के महीने में कौन-कौन से ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा, ग्रहों के राशि परिवर्तन से कौन से क्षेत्रों में क्या बदलाव देखने को मिलेगा, हम बात करेंगे आपके संपूर्ण क्षेत्रों के बारे में। जैसे अगस्त के महीने में आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, धन की स्थिति कैसी रहेगी, नौकरी के लिए समय कैसा रहेगा, व्यापार के लिए समय कैसा रहेगा, शिक्षा के लिए, संतान के लिए, प्रेम विवाह के लिए, वैवाहिक जीवन के लिए, कंपटीशन के लिए, भाग्य के लिए, लाभ के लिए, हानि के लिए, विदेश यात्राओं के लिए आदि हम सभी क्षेत्रों के बारे में विस्तार से जानने का प्रयास करेंगे। तो आइए जानते हैं। उससे पहले यह जानिए कि यह फलादेश चंद्र राशि पर आधारित है। नाम राशि के आधार पर भी जान सकते हैं, लगन राशि के आधार पर भी जान सकते हैं। तो आप ये जो देख रहे हैं ये अगस्त महीने की कुंडली है, गोचर कुंडली कन्या राशि वालों के लिए और कन्या लग्न वालों के लिए। अगस्त के महीने में तीन ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा जो कि आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगा। अन्य ग्रहों की यदि हम बात करें तो केतु धन भाव में ही विराजमान रहेंगे। शनि जो है आपके छठे भाव में वक्री अवस्था में अपनी स्वयं की राशि कुंभ राशि में विराजमान रहेंगे। गुरु और राहु ये अष्टम भाव में मेष राशि में ही विराजमान रहेंगे। सूर्य जो है ये लाभ भाव में सत्रह तारीख तक रहेंगे। सत्रह तारीख के बाद, सत्रह अगस्त के बाद ये बारहवें भाव में गोचर करेंगे अपनी राशि में, सिंह राशि में। मंगल की यदि हम बात करें तो मंगल अठारह तारीख तक बारहवें भाव में रहेंगे, उसके बाद ये आपकी राशि में आ जाएंगे और यहाँ पर भी जबरदस्त लाभ देने का काम करते हैं। शुक्र की यदि हम बात करें तो शुक्र जो है सात तारीख तक बारहवें भाव में रहेंगे और उसके बाद ये वक्री हो जाएंगे और वक्री हो जाएंगे तो ये लाभ भाव में कर्क राशि में गोचर करेंगे पूरे महीने। तो ये ग्रहों की स्थिति है अगस्त के महीने में। अब हम जान लेते हैं कि इन ग्रहों का प्रभाव आपके ऊपर अगस्त के महीने में कैसा पड़ने वाला है, क्या बदलाव होगा, नहीं होगा, क्या लाभ होगा, क्या नुकसान होगा, क्या सावधानी रखना है, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कन्या राशि के स्वामी के बारे में। कन्या राशि के स्वामी होते हैं बुध, और बुध जो है अपने भाव से बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं।
ये विशेष ध्यान देने वाली बात है। जब भी राशि का स्वामी और कैरियर का स्वामी बारहवें भाव में गोचर करे तो सावधानी रखने वाली बात है, क्योंकि बारहवां भाव जो होता है ये होता है व्यय का, नुकसान का, खर्चों का, हॉस्पिटल का, विदेश यात्राओं का। और लग्नेश जब बारहवें भाव में गोचर करता है तो यह अच्छा फल नहीं देता है, क्योंकि लगन जो है ये स्वास्थ्य है। स्वास्थ्य का मालिक हानि के घर में गोचर करेगा तो क्या करेगा, स्वास्थ्य को कहीं ना कहीं खराब करने का काम करेगा, स्वास्थ्य में हानि करेगा। अब बुध जो है आपके कैरियर का भी मालिक है। अब कैरियर का मालिक यदि हानि के घर में गोचर करेगा तो कैरियर में भी कहीं ना कहीं नुकसान करेगा। नौकरी यदि आप कर रहे हो तो नौकरी चेंज करने का मन करेगा, और जब चेंज करोगे तो उसमें भी प्रॉब्लमें आएंगी, अच्छी नौकरी नहीं मिल पाएगी। हाँ, यदि आप विदेश में हैं और वहीं पर नौकरी यदि ढूंढ रहे हैं तो आपको नौकरी लग जाएगी, या आप विदेश जाना चाहते हैं नौकरी के लिए, व्यापार के लिए, तो आपको सफलता मिलेगी। लेकिन जन्म स्थान के आसपास यदि आप रह रहे हैं और वहां पर यदि आप नौकरी कर रहे हो और नौकरी यदि आप चेंज करोगे तो समस्या आएगी, या तो आपको समय पर नौकरी नहीं मिल पाएगी, क्योंकि बुध यहाँ पर पूरे महीने गोचर करेंगे, आपको घर बैठना पड़ेगा, परेशान हो जाएंगे। और व्यापार यदि आप चेंज कर रहे हो, व्यापार यदि बदल रहे हो तो उसमें भी समस्याएं आएंगी। तो इस महीने आपको विशेष रूप से अपने स्वास्थ्य पर विशेष रूप से ध्यान रखना है और कैरियर पर भी फोकस करना है। कैरियर पर भी कोई विशेष बदलाव नहीं करना है। थोड़ा कामकाज में आपका मन नहीं लगेगा, मन मुटाव हो सकता है किसी के साथ, मानसिक टेंशन बढ़ सकता है, काम को लेकर के प्रेशर हो सकता है, दबाव हो सकता है। इसलिए अगस्त के महीने में आपको ध्यान रखना है। बुध का उपाय करना है। बुध का उपाय क्या करना है? बुध के बीज मंत्र का जप करना है। ओम बुम बुधाय नमः, इस मंत्र का जप करना है। पूरे महीने जप करोगे तो जबरदस्त लाभ होगा। हालांकि अन्य ग्रह आपको सपोर्ट करने का काम करेंगे, वो हम आगे बताएंगे, लेकिन बुध का उपाय आपको करना ही करना है, क्योंकि ये आपके कुंडली में मुख्य माने जाते हैं, ये प्रधानमंत्री हैं और ये आपके कैरियर के भी मालिक हैं, लग्नेश है और दशमेश भी है। इसलिए विशेष रूप से आपको उपाय करने की जरूरत है और कोई डिसीजन आपको नहीं लेना है। डिसीजन लेने में समस्याएं हो सकती हैं, इसलिए सोच विचार करके कोई भी डिसीजन लेना है। स्वास्थ्य पर ध्यान रखना है, खान पान पर आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, तो सेहत के लिए ठीक नहीं। धन के मालिक शुक्र हैं और शुक्र जो है धन के भी मालिक है, भाग्य के भी मालिक है। विदेश भाव में गोचर कर रहे हैं। सात तारीख तक ये वक्री अवस्था में जो है ए, सात के बाद ये वक्री अवस्था में हो जाएंगे, लेकिन सात तारीख तक बारहवें भाव में गोचर करेंगे। अब धन का मालिक जब विदेश भाव में बारहवें भाव में गोचर करे तो खर्चा खूब होता है, विदेश के योग बन जाते हैं, विदेश आप घूमने जा सकते हो या आप टूर में जा सकते हो। भाग्य का मालिक भी जब विदेश भाव में गोचर करे तो पैसा बड़ा खर्च होता है और विदेश जाने का योग बनता है। तो विदेश जाने का योग तो बन रहा है, अच्छी स्थिति है सात तारीख तक। उसके बाद ये लाभ भाव में आ जाएंगे तो अच्छे परिणाम देने का काम करेंगे। जब भी धन का मालिक लाभ भाव में गोचर करे तो धन से लाभ होता है, धन के स्रोत पैदा होते हैं, आय में वृद्धि होती है। तो ये बहुत अच्छी स्थिति है। शुक्र आपको धन लाभ देने का काम करेंगे सात तारीख के बाद, ये अच्छी स्थिति है। जो फिजूल खर्चे हो रहे थे उसमें रुकावट आएगी, लगाम लगेगी और भाग्य का आपको साथ भी मिलेगा। तो ये सात तारीख से सात अगस्त से अच्छी स्थिति रहने वाली है। शुक्र की सप्तम दृष्टि पंचम भाव में रहेगी, विदेश जा सकते हो शिक्षा के लिए, उच्च शिक्षा का योग बन रहा है। प्रेम विवाह में भी सफलता देखने को मिलेगी। फाइनेंशियल स्थिति आपकी मजबूत होगी क्योंकि पंचम भाव फाइनेंशियल स्थिति का भी माना जाता है और यहाँ पर शुक्र की दृष्टि रहेगी। तो कुल मिलाकर के शुक्र की स्थिति आपकी बढ़िया रहने वाली है। तृतीय भाव के मालिक आपके बनते हैं मंगल, और मंगल आपके अष्टम भाव के भी मालिक हैं और विपरीत परिवर्तन राजयोग बना करके ये गोचर कर रहे हैं बारहवें भाव में। विपरीत परिवर्तन राजयोग में भी हैं और अपने मित्र के घर में भी गोचर कर रहे हैं। तो ये मिले जुले फल देने का काम करेंगे क्योंकि बारहवां भाव अच्छा भाव नहीं माना जाता है मंगल के लिए, तो मिले जुले फल देने का काम करेंगे। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है वाहन पर, वाहन चलाते समय सावधानी रखना है। रात्रि में कहीं दूर का टूर अपने वाहन से स्वयं ड्राइविंग करके नहीं जाना है, ये भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि चोट चपेट लगने की संभावनाएं होती है जब भी मंगल बारहवें भाव में गोचर करते हैं। तो ये आपको विशेष रूप से ध्यान देने की जरूरत है। वाहन चलाते समय सावधानी रखना है और धीमी गति से आपको वाहन चलाना है। थोड़े खर्चे आपके बढ़ सकते हैं। भाई बहनों के साथ संबंध आपको बढ़िया रखना है क्योंकि संबंध भी कहीं ना कहीं मनमुटाव की स्थिति पैदा हो सकती है। और ससुराल पक्ष से भी विशेष रूप से ध्यान रखना है, मनमुटाव की स्थिति पैदा ना होने दे, ये भी ध्यान रखना है। अष्टम भाव के मालिक है, बारहवें भाव में ये गोचर कर रहे हैं, तो थोड़ा सा जो है आपको विशेष रूप से ध्यान देने की जरूरत रहेगी। तो मंगल की स्थिति भी उतनी बढ़िया अगस्त के महीने में नहीं। बात करें आपके चौथे भाव के मालिक के बारे में, चौथे भाव के मालिक है आपके देव गुरु, और गुरु चौथे भाव के भी मालिक है, सप्तम भाव के भी मालिक है, विराजमान है अष्टम भाव में।
अब अष्टम भाव में गुरु जब विराजमान होते हैं, गोचर करते हैं, तो मांगलिक कारणों में बाधा डालने का काम करते हैं। तो ये यहाँ पर जो है पूरे वर्ष रहने वाले हैं। अभी तक जो है चांडाल योग बन रहा था, जो कि गुरु अच्छे परिणाम नहीं दे रहे थे, लेकिन गुरु अब मजबूत स्थिति में गोचर करेंगे और राहु जो है ये कमजोर स्थिति में गोचर करेंगे। गुरु जब मजबूत होते हैं तो धन में वृद्धि करते हैं। अष्टम भाव का जो गुरु है ये धन के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। जितना आप आध्यात्मिक में जाएंगे, जितना आप धर्म कर्म करोगे, जितना आप पूजा पाठ करोगे, उतना धन लाभ होगा। तो गुरु मजबूत स्थिति में है। यदि आप धार्मिकता में जाते हैं, धर्म कर्म में से जुड़े हुए काम करते हैं, तो गुरु यहाँ पर आपको सहयोग करने का काम करेगा, धन लाभ देने का काम करेगा। आप भूमि खरीद सकते हो, प्रॉपर्टी खरीद सकते हो, मकान बना सकते हो, वाहन खरीद सकते हो, ये भी योग जो है आपके बन रहे हैं। वही ये सप्तम भाव के मालिक है। सप्तम भाव वैवाहिक जीवन का होता है। वैवाहिक जीवन में भी समस्याएं दे रहे थे, अब जो है वैवाहिक जीवन में भी समस्याओं से निजात जो है दिलाने का काम करेंगे, राहत मिलेगी। पार्टनरशिप में भी लाभ देने का काम करेंगे। तो ये स्थितियों में कुछ आपको लाभ देखने को मिलेगा। वही यदि हम बात करें तो गुरु की पंचम दृष्टि बारहवें भाव में पड़ेगी, विदेश के लिए बहुत अच्छा है। धन भाव में दृष्टि होने से धन के लिए बहुत अच्छे हैं। और अपने भाव में भूमि भवन प्रॉपर्टी के भाव में गुरु की दृष्टि पड़ रही है, इसलिए भूमि भवन प्रॉपर्टी का सहयोग मिलेगा, योग मिलेगा, योग बनेगा और आपको लाभ होगा। तो ये भी स्थिति बहुत अच्छी है। इसके बाद यदि हम बात करें शनि के बारे में, जो कि आपकी कुंडली में पंचम भाव के मालिक है और ये छठे भाव के मालिक है और छठे भाव में ही वक्री अवस्था में गोचर कर रहे हैं। तो शनि छठे भाव में बहुत अच्छे परिणाम देने का काम करते हैं गोचर के हिसाब से। शनि तीसरे भाव में, छठे भाव में और एकादश भाव में, इन तीन भावों में सबसे अच्छे परिणाम देने का काम करते हैं। तो शनि तो अभी वक्री है, तो ये पंचम भाव के भी फल देने का काम करेंगे, क्योंकि जब कोई भी ग्रह वक्री होता है तो पिछले भाव के भी फल देता है। तो शिक्षा आपकी बढ़िया रहेगी, संतान की चिंताएं दूर होंगी, प्रेम विवाह में सफलता मिलेगी, फाइनेंशियल स्थिति मजबूत होगी, शत्रुओं को परास्त करने का काम करेंगे, कोर्ट कचहरी के मामले में विजय दिलाने का काम करेंगे, कंपटीशन में भी सफलता दिलाने का काम करेंगे। तो शनि आपको सहयोग करने का काम करेंगे। शनि आपकी कुंडली में बढ़िया स्थिति में गोचर कर रहे हैं। उसके बाद यदि हम बात करें तो राहु अष्टम भाव में जब भी गोचर करते हैं तो व्यक्ति का गूढ़ ज्ञान प्राप्त करने का मन होता है। ऐसे व्यक्ति ज्योतिष सीखते हैं या फिर तंत्र विद्या सीखते हैं या अध्यात्म के प्रति लगाव बढ़ जाता है, तो कहीं ना कहीं अष्टम भाव का राहु जो है गूढ़ ज्ञान या रिसर्च करवाने का जो है काम करता है।
तो कहीं ना कहीं राहु भी आपको लाभ ही देने का काम करेगा। गुप्त धन भी राहु लाभ देता है। कई बार जुआ, लॉटरी, सट्टा, share market, trading market, stock market, इससे भी बड़ा लाभ देने का काम करता है। तो राहु की स्थिति जो है यहाँ पर अष्टम भाव में काफी अच्छी मानी जाती है। वही यदि हम बात करें तो भाग्य से आपके शुक्र है, अच्छी स्थिति रहेगी। कैरियर के मालिक बुध है, ये आपको ध्यान रखना, उपाय करना है। सूर्य के बारे में यदि हम बात करें तो सूर्य जो है सत्रह तारीख तक लाभ भाव में गोचर करेंगे, अच्छे परिणाम देने का काम करेंगे। सत्रह तारीख तक आपको लाभ देंगे, आय में वृद्धि करेंगे, खर्चों पर नियंत्रण भी करने का काम करेंगे। लेकिन सत्रह तारीख के बाद ये बारहवें भाव में गोचर करेंगे, तो यहाँ पर भी आपका सहयोग करने का काम करेंगे, क्योंकि वो अपने घर में गोचर करेंगे और अपने घर में कोई भी ग्रह खराब परिणाम नहीं देता है, अपने घर को सुधारने का काम करता है। तो खर्चों पर नियंत्रण रहेगा, विदेश यात्राओं के योग बनेंगे, या आप धार्मिक तीर्थ स्थान भी जा सकते हैं। यात्राओं का अच्छा योग बन रहा है, मित्रों का सहयोग भी आपका बना रहेगा और सूर्य यहाँ पर प्रगति कराने का काम करेंगे। यदि आप विदेश में हैं तो अच्छे परिणाम जो है ज्यादा देखने को मिल सकते हैं। तो कुल मिलाकर के यदि हम बात करें अगस्त के महीने में बुध पर आपको विशेष फोकस करना है, क्योंकि बुध आपके कैरियर के मालिक है, स्वास्थ्य के मालिक है। बुध के बीज मंत्र का आपको जप करना है, जप करते रहिए। गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ भी करिए, जिससे आपको बेहतर लाभ मिले। और एक पन्ना स्टोन भी आप धारण कर सकते हैं, जिससे कि बुध आपको अच्छे परिणाम देने का काम करेगा। तो दर्शकों, आज बस इतना ही। धन्यवाद।
यदि आप अपनी कुंडली का विश्लेषण घर बैठे करवाना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर से संपर्क करें। साधारण फीस जमा करके आप अपने कुंडली का विश्लेषण फोन के माध्यम से घर बैठे ही करवा सकते हैं और जान सकते हैं अपने भूत, भविष्य और वर्तमान के बारे में। धन्यवाद। WhatsApp number nine four seven nine eight nine three nine.